नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 नवंबर रविवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। मोदी लगातार दसवीं बार जवानों के साथ मनाएंगे दीपावली। सीएम गहलोत प्रत्याशियों से बोले, बागियों की चिंता छोड़ो, जनता को गारंटी से जोड़ो। गोल्डन टेम्पल में दो लाख लोग मनाएंगे अनोखी दिवाली। वेटिंग टिकट कंफर्म नहीं होने से परेशान हो रहे यात्री। भीलवाड़ा, सिरोही और श्रीगंगानगर व संगरिया में 15 डिग्री से नीचे आया पारा। और अब खबरें विस्तार से। pm narendra modi इस बार भी जवानों के बीच दीपावली मनाएंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीएम मोदी 12 नवंबर को जम्मू कश्मीर के अखनूर सेक्टर स्थित जोरियन में एक सौ इक्यानवे ब्रिगेड के साथ दीपावली मनाएंगे। 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद से पीएम मोदी हर साल जवानों के साथ दीपावली मनाते आ रहे हैं। 2022 में मोदी ने कारगिल में जवानों के साथ दीपावली मनाने के दौरान अपने संबोधन में कहा था कि भारत हमेशा शांति के लिए खड़ा रहा है। हमने हमेशा युद्ध को अंतिम उपाय माना है, लेकिन हमारे सशस्त्र बलों के पास देश पर बुरी नजर रखने वाले को मुंहतोड़ जवाब देने की ताकत और रणनीति है। कांग्रेस में बागियों की मान मनुहार के बीच सीएम ashok gehlot अगली रणनीति की ओर बढ़े हैं। बागी नहीं माने तो क्या करें, इसे लेकर प्रत्याशियों से बात कर रहे हैं। बता दें कि बीते दो माह से जयपुर में अस्पताल रोड पर पार्टी का वॉर रूम संचालित है। नाम वापसी के अंतिम दिन जब साफ हो गया कि कौन-कौन बागी मैदान में डटे हैं, तो गहलोत ने प्रत्याशियों का मनोबल बढ़ाने के लिए बागडोर अपने हाथ में ले ली। देर रात वॉर रूम पहुंचे सीएम गहलोत ने एक एक कर प्रत्याशियों से बात शुरू की। उन्होंने कहा, जनता को कांग्रेस पार्टी की गारंटियों से जोड़ो। दिवाली और बंदी छोड़ दिवस के मौके पर अमृतसर में गोल्डन टेम्पल को सुंदर लाइटों से सजाया गया। शाम को गोल्डन टेम्पल की परिक्रमा में एक लाख देसी घी के दिए जलाए जाएंगे। इसके बाद भव्य आतिशबाजी भी की जाएगी, जिसे देखने के लिए विश्व भर से श्रद्धालु पहुंचते हैं। इस उपलक्ष्य में पूरे स्वर्ण मंदिर को रंग बिरंगी रोशनी से सजाया गया है। सोने से बने इस मंदिर पर येलो रंग के कांच के बने बल्ब जगमग कर रहे हैं, जो इसकी खूबसूरती को कई गुना बढ़ा रहे हैं। देश भर में रविवार को दीपावली धूमधाम से मनाई जा रही है। घर पर त्यौहार मनाने के लिए जाने वाले लोग वेटिंग टिकट कंफर्म नहीं होने की वजह से जबरदस्त परेशान हो रहे हैं। वहीं 17 नवंबर को पूर्वोत्तर भारत में मनाई जाने वाली छठ पूजा के लिए भी यूपी बिहार के लोग अभी भी टिकट कंफर्म होने की राह देख रहे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि एक तरफ जहां वेटिंग टिकट कंफर्म नहीं होने की वजह से कैंसिल हो जाती है, जयपुर में ऐसे काफ़ी लोग हैं जो टिकट कंफर्म नहीं होने से अपने घर नहीं जा पाए हैं। सर्द हवाएं चलने के साथ ही राजस्थान में सर्दी का आगाज हो गया है। पश्चिमी विक्षोभ के असर से पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी हुई, वहीं मैदानी इलाकों में सर्द हवाएं चली। इससे एकाएक दिन का पारा लुढ़क गया। राज्य के ज्यादातर इलाकों में शुक्रवार रात के पारे में 4 से 5 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज हुई। इससे पहले न्यूनतम तापमान 18 से 20 डिग्री सेल्सियस के बीच था, जो शुक्रवार रात कई शहरों में 15 डिग्री सेल्सियस से भी नीचे आ गया। श्रीगंगानगर, चूरू, हनुमानगढ़ में घना कोहरा होने के कारण विजिबिलिटी 200 से 300 मीटर ही रह गई।
राजस्थान में दीपावली के त्यौहार के बाद बहुजन समाज पार्टी, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी व आम आदमी पार्टी के बड़े स्टार प्रचारक बड़ी सभाएं करेंगे। बसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष मायावती 17 से 20 नवंबर तक आठ सभाएं करेंगी। वहीं आम आदमी पार्टी के नेता व दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल व पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान भी 17 नवंबर के बाद एक सप्ताह तक प्रदेश के दौरे पर रहेंगे। तीसरा मोर्चे के बड़े नेताओं की सभाओं के बाद प्रदेश में चुनावी माहौल बनेगा। स्पेस एक्स के मालिक एलन मस्क दुनिया के सबसे ताकतवर स्टारशिप व्हीकल का दूसरा टेस्ट 17 नवंबर को करने की तैयारी कर रहे हैं। वहीं दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क की लाइफ पर बायोपिक बनने वाली है। न्यूयॉर्क के फिल्म स्टूडियो ने मस्क पर बायोपिक बनाने के राइट्स हासिल किए हैं। अयोध्या में शनिवार 11 नवंबर को दिए जलाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना। सातवें दीपोत्सव पर सरयू नदी के किनारे इक्यावन घाटों पर 22 लाख तेईस हजार दिए जलाकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया। इसके अलावा होलोग्राफिक लाइट के जरिए महर्षि वाल्मीकि की राम कथा सुनाई गई। घाटों पर 24 लाख दीप जलाए गए थे, लेकिन वर्ल्ड रिकॉर्ड 22 लाख तेईस हजार दिए जलाने का बना। इन दियों को जलाने के लिए एक लाख पाँच हजार लीटर सरसों तेल का इस्तेमाल किया गया। चौपन देशों के राजदूत भी दीपोत्सव कार्यक्रम में पहुंचे। एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार की तबीयत अचानक खराब हो गई। डॉक्टरों ने जांच के बाद उन्हें आराम करने की सलाह दी है। महाराष्ट्र के बारामती में विद्या प्रतिष्ठान की बैठक के दौरान पवार को अचानक परेशानी महसूस हुई। मौके पर मौजूद एक डॉक्टर ने उनकी जांच की। फिलहाल उनकी तबीयत ठीक बताई जा रही है। रेलवे बोर्ड ने सभी जोनल रेलवे से ये जानकारी मांगी है कि ट्रैक मेंटेनर, सहायक लोको पायलट, ट्रेन मैनेजर के पद पर कार्यरत कितनी महिला रेल कर्मियों के पद परिवर्तन की प्रार्थना लंबित है। जयपुर में एम्प्लॉयज यूनियन के मंडल मंत्री के एस अहलावत और जीएलओ अध्यक्ष सुभाष पारिक ने बताया कि all India railway men's federation ने इस मुद्दे को रेलवे बोर्ड पीएनएम में उठाया है। महामंत्री शिवगोपाल मिश्रा, सहायक महामंत्री मुकेश माथुर ने कहा कि ट्रैक मेंटेनर और ट्रेन ऑपरेशन का कार्य जोखिमपूर्ण है। दीपावली के दौरान आग लगने और किसी भी प्रकार की अनहोनी के दौरान इन आपातकालीन नंबर्स पर संपर्क किया जा सकता है। कई बार टोल फ्री नंबर पर समय पर संपर्क नहीं होने के कारण कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसे में जयपुर के ग्रेटर व हेरिटेज निगम ने ग्रेटर निगम में पचपन गाड़ियां, दस मोटरसाइकिल के साथ तीन सौ चार दमकल कर्मियों को तैनात किया है। कोटा में दीपोत्सव पर बाजारों में दीपकों और मिट्टी के बर्तनों की दुकानें सजने लगती है। इस बार कोटा के बाजार में मिट्टी से बने कई तरह के आइटम उपलब्ध होने के बाद भी मार्केट डाउन रहा। चाइनीज आइटम व लाइट के कारण मिट्टी के दीपक और बर्तन बेचने से जुड़े दुकानदार मायूस नजर आए। बाजार चाइनीज लाइटों से भरा पड़ा है। जोधपुर में इस बार दीपावली पर पटाखों की जमकर खरीदारी हुई। कई लोगों ने परिवार के साथ पटाखे खरीदने का उत्साह दिखाया। फायर वर्क एसोसिएशन के अनुसार जोधपुर में 30 करोड़ के पटाखे बिक चुके हैं। इस दीपावली लोगों में पटाखे जलाने का भी जबरदस्त उत्साह दिखा है। कोविड के बाद पिछली दीपावली पर ग्रीन पटाखे चलाने का ही आदेश होने के कारण मार्केट में पटाखों की कमी थी। इस बार पूरे मार्केट में ग्रीन पटाखों की भरमार है। हरियाणा के रेवाड़ी में शनिवार की देर रात नैपकिन बनाने वाली कंपनी में आग लग गई। सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची। अभी तक किसी के हताहत होने की खबर नहीं है।
साल उन्नीस सौ चौरासी में जब देश की पहली मेट्रो ट्रेन कोलकाता में दौड़ी थी, रूट था उत्तर दक्षिण कॉरिडोर। उनतालीस साल बाद एक बार फिर कोलकाता का नाम पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के इतिहास में दर्ज होने जा रहा है। 31 दिसंबर 2023 को यहाँ देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो रेल चलेगी। यहाँ जमीन से 33 मीटर और हुगली नदी की सतह से 13 मीटर नीचे 520 मीटर लंबी टनल में दो ट्रैक बिछाए हैं। हावड़ा स्टेशन से महाकरण स्टेशन के लिए मेट्रो 520 मीटर लंबा सफर टनल में पूरा करेगी। ट्रेन इसे सिर्फ 45 सेकंड में पार कर लेगी। इस टनल से हावड़ा सीधे कोलकाता से जुड़ जाएगा और रोज सात से दस लाख लोगों का सफर आसान होगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।